नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष और जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला ने हंसी का तड़का लगाया है। यहाँ यह भी बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला कई बार ऐसे बयान देते हैं जिस पर खूब हंसी ठिठोली होती है। इस बार भी उन्होंने एक समारोह में कुछ ऐसा ही बयान दे डाला है जिस पर वहां मौजूद लोग अपनी हंसी नहीं रोक पाए। बता दें कि एक किताब विमोचन समारोह में उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस ने बड़ी अजीब सी स्थिति उत्पन्न कर दी है। जब से ये कोरोना महामारी आई है तब से उन्होंने अपनी पत्नी का चुंबन तक नहीं लिया है। उनके ये कहने पर समारोह में हंसी के ठहाके भी जमकर लगे। बता दें कि समारोह में अब्दुल्ला ने कहा कि जब से महामारी आई है तब से उन्होंने अपनी पत्नी का चुंबन तक नहीं लिया। गले लगने का तो सवाल ही नहीं है, जबकि दिल ऐसा करना चाहता है, पर वह कोरोना की वजह से नहीं कर पा रहे हैं। गौरतलब है कि पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला कई बार ऐसे बयान देते हैं जिस पर खूब हंसी ठिठोली होती है। कुछ ऐसा ही फिर से हुआ है। समारोह में उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस ने बड़ी अजीब सी स्थिति पैदा कर दी है। जब से यह महामारी आई है तब से उन्होंने अपनी पत्नी का चुंबन तक नहीं लिया है। उनके इतना कहते ही वहां मौजूदा लोग ठहाके लगाकर हंस पड़े। इसके बाद फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि स्थिति यह है कि कोई भी हाथ मिलाने या गले लगने तक से डरता है। उनकी इस टिप्पणी की एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। इससे पहले 27 मार्च 2018 को भी फारूक अब्दुल्ला की ओर से संसद भवन में ऐसा ही मौका देखने को मिला था। फारूक अब्दुल्ला ने कुछ चैनलों को बाइट दिए थे। इस दौरान वहां दो और महिला पत्रकार माइक लेकर उन तक पहुंच गई। इस पर फारूक अब्दुल्ला ने ऐसा किया मानो वह दौड़कर भाग जाना चाहते हों। इसके बाद अब्दुल्ला ने मजाक में कहा कि कोई मुझे इन महिलाओं से बचा ले। वहां पर भी खूब हंसी के ठहाके लगे। वहां मौजूद लोग भी अपनी हंसी नहीं रोक पाए। बताते चले कि फारूक अब्दुल्ला ने यहां एक किताब विमोचन समारोह में कहा है कि कोरोना वायरस ने उनके लिए अजीब स्थिति पैदा कर दी है और जब से ये महामारी आई है तब से उन्होंने अपनी पत्नी का चुंबन तक नहीं लिया है। इस पर दर्शक ठहाके लगाकर हंस पड़े। उन्होंने कहा कि स्थिति यह है कि कोई भी हाथ मिलाने या गले लगने तक से डरता है। वह पहले भी अपने इस तरह के बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं। इस बार भी उन्होंने कुछ ऐसा ही फिर से किया है।